हम देख रहे हैं Daily Market Review. कैसा रहा निफ्टी और बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस आज के दिन और क्या हो सकता है कल के दिन, ये हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो एक स्ट्रांग जीडीपी का जो ग्रोथ रेट दर्शा रहा है, बता रहा है कि फ्यूचर्स में 2022 में जिस तरीके की एक्सपेक्टेशन है कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस होगा, उस एक्सपेक्टेशन से मार्केट कंटिन्यू बढ़ता जा रहा है और हमको वो स्ट्रेंथ भी मार्केट में देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे देखें तो आज निफ्टी ने again life time high achieve किया है। आज का अगर लाइफ टाइम हाई बात करें तो 17,245 का हाई किया है और आज अपने हायर लेवल पे ही क्लोज किया है। एक ही अच्छा पॉजिटिव सेंटीमेंट मानते हैं। आज हम बहुत बेहतरीन तरीके से समझने की कोशिश करेंगे चार्ट्स को, कैसे समझते हैं चार्ट्स को और निफ्टी आगे क्या कर सकता है वो समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ देखें तो एक ये हायर लो स्टैब्लिश हुआ था और ये हायर लो स्टैब्लिश होने के बाद एक रिट्रेसमेंट कितना किया वो समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखें, यहाँ पे जिन्होंने बाइंग किया था वो इस लेवल पे निकलने लगे और इस लेवल पे निकलने के बाद एक रिट्रेसमेंट लेवल की बात करें, जो रिट्रेसमेंट लेवल है वो हमने मार्क किया कि zero point two three six percent, मतलब बहुत ही छोटा रिट्रेसमेंट, मतलब कहते हैं बहुत ही हेल्दी रिट्रेसमेंट रहा। मतलब यहाँ से लेके जो यहाँ तक जिन्होंने बाइंग की वो ज़्यादा नीचे मार्केट नहीं जाएगा ऐसा सोच के उन्होंने पोजीशन सेल ही नहीं की। मतलब ये बड़े प्लेयर्स की बात कर रहे हैं, उन्होंने अपने पोजीशंस को होल्ड करके रखा, छोटी सी प्रॉफिट बुकिंग आई और फिर वापस मार्केट अप ट्रेंडिंग मूव में आ गया। ये हमको देखने मिलता है और मार्केट अच्छे तरीके से अप ट्रेंडिंग मूव में ट्रेड कर रहा है। इसके पहले वाले हायर लो से हम लोग बात करें, हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे एक हायर लो था और इस हायर लो से अगर हम लोग कंपेयर करें यहाँ पे तो ये, ये चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से, किस तरीके से यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट लेता हुआ दिखा था हमको। यहाँ का रिट्रेसमेंट की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोग ये चेक कर सकते हैं कि एक 0.38% का रिट्रेसमेंट लिया था और उसके बाद वापस से अप मूविंग हो गया। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि निफ्टी जितनी ज़्यादा स्ट्रांग होगी उतना कम रिट्रेसमेंट लेगी। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक के बाद जो मूवमेंट्स है, मतलब हम लोग देख सकते हैं कि sixteen thousand three forty, sixteen thousand three seventy six के एक रिट्रेसमेंट के बाद जो हाई बना वो बना 16,700 और वहां से जो रिट्रेसमेंट वो 38% का आया। अब यहाँ पर लोग देख सकते हैं कि thirty percent, thirty eight percent के रिट्रेसमेंट के बाद एक हाई बना, वहां से ओनली 0.236% का रिट्रेसमेंट आया। मतलब एक निफ्टी बहुत ही स्ट्रांग जोन में ट्रेड कर रही है और हमको बिल्कुल भी यहाँ पे शॉर्ट पोजीशंस क्रिएट करने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मार्केट हर एक मोमेंट पे नया लाइफ टाइम हाई बनाता जा रहा है। तो हमको अगर हम शॉर्ट करते हैं पोजीशन तो उस पोजीशन में हम अटक जाएंगे। आज देखें तो 157 पॉइंट निफ्टी प्लस रहा। मतलब हम लोग अभी समझने की कोशिश करते हैं आगे कि डेली चार्ट्स पे कैसा लग रहा है? डेली चार्ट्स पे एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट देखने के लिए हमको मिल रही है। कल एक छोटा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने मिला था और आज वापस एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट हमको देखने के लिए मिली। अब बात करें वीकली चार्ट पे तो इस वीक में अभी तक जो निफ्टी है वो three point one seven तीन परसेंट प्लस है, फाइव ट्वेंटी एट पॉइंट। अगर बात करें मंथली चार्ट पे तो लास्ट मंथ में बहुत ही शानदार था 8.69 परसेंट और इस मंथ में अभी तक 0.6.60 परसेंट प्लस है, मतलब 101 पॉइंट हम लोग ये देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी की कि बैंक निफ्टी का मूवमेंट क्या है। अगर बैंक निफ्टी की हम लोग बात करें तो सबसे पहले हम लोग आर्ली कैंडल्स देखें तो आर्ली कैंडल्स में एक हायर लो स्टैब्लिश किया है और एक हायर लो स्टैब्लिश करने के बाद एक नया हाई बनाने की कोशिश कर सकता है और करेगा ऐसा, क्योंकि एक हम लोग मूवमेंट देखें तो एक अच्छी तरीके से अप ट्रेंडिंग मूवमेंट है और अप ट्रेंडिंग मूवमेंट में ज़्यादा से चांसेस ये होते हैं एक हायर लो स्टैब्लिश करने के बाद नया हाई बनाएगा और नया हाई ब्रेक करेगा। तो ये हमको देखने के लिए मिलता है यहाँ पे हम लोग जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखने के लिए हमको मिलता है। अब बात करें हम लोग डेली चार्ट्स पे तो डेली चार्ट्स पे ये देख सकते हैं इस मंथ में अभी तक 257 पॉइंट प्लस है बैंक निफ्टी और इस दिन आज के दिन 257 पॉइंट प्लस है बैंक निफ्टी। कल एक हमको सेलिंग प्रेशर देखने मिला था, बैंक निफ्टी में प्रॉफिट देखने मिल प्रॉफिट बुकिंग देखने मिला था, मगर आज अगर देखें तो यहाँ पे बायर ने वापस लीड किया है और एक ब्रेकआउट एक ब्रेकआउट को सस्टेन कर रहे हैं। तो यहाँ पे बैंक निफ्टी काफ़ी अच्छी लगती है मुझे। वीकली चार्ट्स पे ये देख सकते हैं कितनी बेहतरीन तरीके से वीकली चार्ट को प्रिंट कर रहा है और यहाँ पे तीन परसेंट इस वीक में अभी तक प्लस है, बारह सौ पॉइंट। काफ़ी बेहतर और काफ़ी स्ट्रांग लगता है मुझे ये वीकली चार्ट्स पे। मंथली चार्ट की बात करें तो इस मंथ में अभी तक one point one two percent मतलब चार सौ छः पॉइंट प्लस है। अभी ईएमएस की बात करते हैं हम, ईएमएस की बात करते हैं तो हर ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है, five EMA, thirteen EMA, twenty EMA, हर मंथली कैंडल, वीकली कैंडल और डेली कैंडल। उसी तरीके से बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की तो बैंक निफ्टी भी अपने हर ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। डेली कैंडल पे हम लोग देख सकते हैं, डेली चार्ट्स पे भी हर ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है, five EMA, thirteen EMA, twenty EMA, fifty EMA और वीकली चार्ट्स पे भी और as well as monthly chart पे भी वैसे ही तरीके से ट्रेड कर रहा है। अब बात करते हैं हम लोग कैसा रहा आज मार्केट में मूवमेंट, तो देखिए 36 कंपनीज प्लस रही, 14 कंपनियां माइनस रही, 157 पॉइंट प्लस रहा निफ्टी। बढ़ने वाले शेयर्स में श्री सीमेंट 6 परसेंट तक बढ़ा, एच डी एफ सी लाइफ छः परसेंट तक, सिप्ला, टीसीएस और हिंदुस्तान यूनिलीवर बढ़ने वाले शेयर्स में रहे। गिरने वाले शेयर्स में Mahindra and Mahindra, ONGC, Bajaj auto, CB lab और टाटा मोटर्स गिरने वाले शेयर्स में रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें सबसे ज़्यादा इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है तो टीसीएस देख सकते हैं हम लोग, भारती एयरटेल, एचडीएफसी लाइफ और इन्फोसिस रहे। और सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड कहें तो Idea, Yes Bank, Suzlon, PNB, ये सब में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई। अभी एक एफआईएस का हम लोग देखते हैं कि एफआईएस क्या कर रहे हैं, समझने की थोड़ी कोशिश करते हैं आज कि ये देख सकते हैं हम लोग कि डेली बेसिस पे, डेली बेसिस पे जो एफ I S हैं वो सेलिंग कर रहे थे 16 अगस्त से, 16 अगस्त से वो कंटिन्यू सेल में थे। तभी जो प्राइस थी वो थी 16,563 और हम लोग ये देख सकते हैं कि वो कंटिन्यू सेल करते गए और जो डी I S हैं हमारे उन्होंने वो मार्केट को लाया 16,700 पे। और आज देखें एफ I S ने वापस कंटिन्यू बाइंग चालू की है तीन दिन से, मतलब अगस्त 30 को, अगस्त 31 को और सितंबर 1 को, तो कंटिन्यू बाइंग कर रहे हैं और हम लोग को यहाँ पे मूवमेंट वो देखने के लिए मिल रहा है। तो एफ I S अगर कंटिन्यू बाइंग में है तो हम लोग ये समझ सकते हैं कि मार्केट एक पॉजिटिव सेंटीमेंट में आगे भी रहेगा, जिस तरीके का एक सेंटीमेंट हमको देखने मिलता है। तो F I S continue buying कर रहे हैं, मार्केट ओवरऑल बढ़िया लग रहा है, तो हम लोग अवॉइड करेंगे एक शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन बनाने। जब भी मार्केट रिट्रेसमेंट ले हमको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए मार्केट में। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें कि वो भी stock market के मूवमेंट को, निफ्टी और बैंक निफ्टी के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।